बकरी पालन का जारखंड की ग्रामीन अर्थ व्यवस्था में विशेश महत्व है यहां के गाउं में रहने वाले 30-40 प्रतिशत लोग बकरी पालते हैं लेकिन पिछले कुछ समय से यह देखा गया है कि बकरीओं की नसल में गिरावाट आई है पारंपरिक विदी से उन्हें पालने के चलते बिमारियां भी बड़ी हैं और उनकी मृत्युदर भी पहले से बड़ी है इससे बकरी पालन से होने वाले आई में भी कमी आई है यह SLPS का यह प्रयास है कि नए तरीकों और शमता विकास के द्वारा लोगों को बकरी पालन के बेहतर और नए तरीके बताए जाए जिससे उन्हें आमदनी अच्छी हो और बिमारी और मृत्युदर में भी कमी हो बकरी पालन के इस नए और वाज्यानिक तरीके में पशु सक्खी, गोट क्लब और गोट रिसर्ट सेंटर विशेश महत्वर रखते हैं हम लोग पशु सक्खी से दिदी लोग बकरी पालने का नया और बेहतर तरीका बताते हैं हम लोग समू के महिलां को चारा पानी अदाना के बारे में बहतर तरीके बताते हैं हम लोग बकरी का घर रख रखाओ के बारे में भी बताते हैं हम लोग PPR और डिवार्मिंग और दावा के बारे में भी बताते हैं प्रशिक्षन देते हैं ताकि बहतर तरीका से बकरी पलन कर सके समू को दिदी लोग को हम लोग अच्छा बकरी चुना करके बैचने और खरिदने में भी मदद करते हैं दीदी साब जोहार दीदी हम बकरी के बारे में बताने आए हैं जब हम जो पुर्खा से बकरी साब पाल रहे हैं कैसे पालते हैं परंपरा है ना पालने का तो बकरी तो हम लोग जब पालते हैं तो बकरी का ध्यान तो नहीं देते हैं कईसे का करना है ,खिलाना है किसे उस बहुत में हम लोगह branding देते हैं हम लोगह ड्यान नहीं कि खुछन कारणे में कितना बार बैमारी हो रहा है तो दिदी नया तरीक बताइंग उसको अपनाने चाहेगा हाँ दीदी चाहते हैं कि को जादा पैडा मिले हाँ दीदी हम लोग करना चाहते हैं लेकिन इसका क्या-क्या नया नया तरिका है उसे बताईए दीदी आप लोग नया तरिका से बखरी पलियेगा ना तो मुनाफ़ा जादा होगा दीदी उद्धर काम होगा और दिमार काम होगा ठीक है दीदी आप लोग नया तरीका बताईए हम लोग तो जानना चाहते हैं और आप लोग जो बताईएगा वही नया तरीका से हम लोग पालेंगे जिदी लोग एक देख रहे हैं हारा चरह है हम अप्रोग जब भी हरा चरह खिलाएगा तो इसी तरह का टांग के खिलाएगा जमिन के नीचे सटना नहीं चाहिए हम और इसमें 2 फैदा है एक तो पत्ता गंदा नहीं होगा और बकरी का पेट में गंदगी नहीं जाएगी और दूसरा फैदा है कि बकरी उचल के खाएगा तो उसका विकास अच्छा होगा दिदी यह पानी एस्टान है इसमें पानी साफ रहता है दूसरा बकरी का गला नहीं दरत देगा जुक के पीएगा तो दरत देगा जुक के नहीं पीएगा तो दरत उसका नहीं देगा और तिसरा फैदा है कि उसका विकास अच्छा होगा दिदी यह चरही है इसमें हम दाना डाल रहे हैं दिदी इसमें दाना डाल के खिलाने से दाना का परबात नहीं होगा और दाना नीचे नहीं गिरेगा और समय का बचत होगा दिदी जब इसमें आप डाना डाल के बक्री को खिलाएगा तो घर का कुछ भी काम आवर कर सकते हैं दिदी आप लोग तो यह देख लेने खाने खाने या पीने का केसे रखना चाहिए यह है रहने का दिदी बक्री को रखने के लिए नमी से दूर रखने के लिए ऐसे मचान बना के रखना चाहिए दिदी बक्री को रखने के लिए उसका घर हवादा रहना चाहिए और सुखा रहना चाहिए दीदी आप जो बाता है उस अब तो हम लोग सुनें अच्छा लगा सुनके तो बाकरी बीमार होगी तो उसके लिए क्या क्या करना पड़ेगा दीदी बाकरी सब का जो मुख बेमारी पीपीयर होता है पीपीयर एक बार टिका लागने से तीन साल तक पीपीयर नहीं होगा इसो का बालऑ हे संवे चार रुपए हने प्य समय को डिवार्मिंग करते हैं और उसको दावा का दम चार रुपए और पासुषकी कर एक लेते हैं साल में साल में दो बर इसका दावा खिलाना पड़ता है बार्सा से पहले और बार्सा के बाद में दीदी लोग इसका इलावा और भी पेमारे हैं उसको दूर करने के लिए उपाय भी है आगले बर विस्तार से बताएंगे अग्षर के वाद मतलब गोट रिसस्देंटर ज hustle block level का एक संग यहीं गौट कलब का उपर का संग है गोट कलब का सारे सदस्थ का प्रसीख्चन और टीम लीडर का प्रसीख्चन जियार्सी में होता है ठसुष लूच्ट का प्रसीख्चन भी जी यार्सी में होता है resawait. मनरपूर में 20 महलाओ popular mites महलाओं का एक संग बनाए है, जयर्सी बनाए है, जयर्सी का नाम है लच्मी बकरी पालक संग जयर्सी में बकरी का खरीद बिकरी होगा चारा दणा तेयार किया जाएगा और अहीं से बिकरी होगा गोट कलब की महिलाएं चारा दना तेयर करेंगी बकरी से संबंदित बिमारी का इलाज यहां होगा और एही से दवाई दिया जाएगा जी आरसी में नसल सुधार और मेमना नर्शरी का भी सुविधा है बकरी बीमा और बकरा उध्यमी की सुविधा भी जी आर्सी में उपलब्द है इसके इलावा भी बक्री से संबंदित सारी जनकारी एहीं से मिलेगी जी आर्सी के काम में गोट्रेस टेक्निक की सही होग करती है सभी दिद्यों को जोहार मेरा नाम देवकी महतो समू का नाम है चांदनी स्वेंसेता समू गांगोफिपूर जब से पसु सखी आई है तब बताई कि नया तरीका और हम लोकू तरीका को अपनाएं और मेरी तवीदर काम हुई और जो बिमारी है उँ हटने लगी और उससे अभी ज़्यादा विकास हो रहा है कि अपनाएं